दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे एक नए वीडियो के साथ, एक नए आइडिया, एक नए रोजगार के साथ। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं स्क्रबर मेकिंग मशीन के बारे में, स्क्रबर बिजनेस के बारे में, जिसको जूना बिजनेस भी जूना भी कहते हैं, उस मशीन के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं। इस मशीन के बारे में बात करने से पहले हम आपको बता दें कि ये बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में आज, आज के दौर में बहुत ज़्यादा मतलब करने वाला बिजनेस हो गया है। बहुत अच्छा मार्जिन भी है इस पर, अच्छा मुनाफा भी है, ये लोगों का कहना है। और इस मशीन का जो भी इन्वेस्टमेंट है, इसका रॉ मटेरियल का कॉस्ट है, कितना है, कैसे है, आज हम जानेंगे आज गुप्ता जी से। गुप्ता जी के पास एक बार हम फिर से आए हैं, तो आइए गुप्ता जी के पास चलते हैं, मिलते हैं गुप्ता जी से और जानते हैं इस मशीन के बारे में सारा डिटेल और इस बिज़नेस के बारे में सारा डिटेल, जो वो हेल्प करेंगे, जो वो प्रोवाइड करेंगे आपको, किस तरह से क्या हेल्प करेंगे, क्या प्रोवाइड करेंगे और सेल में क्या सपोर्ट रहेगा उनका, क्या और कितना मार्जिन है इस बिजनेस में। तो आइए गुप्ता जी से मिलते हैं। तो गुप्ता जी बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है अमरजीत जी हमारे भारत मशीनरी पे। हमारा कंपनी पहले मैं बता दूं कि वैशाली ज़िले, बिहार में वैशाली ज़िले के महुआ में लोकेटेड है। प्योर गांधी चौक, मतलब मेन गांधी चौक जो महुआ का मार्केट है, वहीं पे हमारा जो है ऑफिस है। यहाँ से समस्तीपुर हो गया, आप इधर दरभंगा साइड से हो कह सकते हैं, पटना, बीटा, गया, सारे जगह से ये त्रिकोणीय शहर है। यहाँ पे हर जगह से गाड़ी आने की फैसिलिटी है।
मतलब लोग अगर बिहार में किसी भी कोने से आना चाहे तो वो आसानी से यहाँ पहुँच सकते हैं।
जी बिल्कुल। यहाँ पे सर कहीं से भी, मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो ये कह सकता हूँ कि इंडिया के भी किसी कोने से अगर आते हैं तो उन्हें आने में कोई परेशानी नहीं होगी। अच्छा खासा फेमस शहर है और कोई दिक्कत होता है तो हमारे नंबर पे कांटेक्ट करेंगे, मैं पूरा हेल्प करूँगा।
अच्छा गुप्ता जी, लोग आपको जानते हैं, बहुत बेसिक से जानते हैं, जैसे कि मैं देख रहा हूँ आपको जब आपने स्क्रबर बिजनेस शुरू किया था वहाँ से देख, देख रहे हैं लोग, तो आप इतना बढ़ गए सिर्फ स्क्रबर बिजनेस करके ही, और बहुत सारे लोग जो स्क्रबर बिजनेस करके वो बंद कर देते हैं, इसके पीछे क्या कारण है जो आप इतना आगे बढ़ गए, लोग पीछे रह गए?
देखिए अमरजीत जी, क्लियर बात है कि मैं हमेशा से कहता हूँ कि बिजनेस चाहे स्क्रबर का हो चाहे कोई भी बिजनेस हो, किसी भी प्रोडक्ट को बनाना बहुत ही आसान है। स्क्रबर में भी सेम वैसा है, लेकिन उसे बेचना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन मैं उसको मुश्किल नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि लोग अपने काम को अगर एंजॉय करना शुरू कर दें तो वो बहुत ही ईजिली तरीके से मार्केट में बेच पाएंगे। मैंने जो स्ट्रगल किया है वो तो मैं अपने लिए किया ही हूँ, बाकी मैं आज अपने भाई जो इस बिज़नेस में आना चाहते हैं, चाहे किसी भी बिज़नेस में आना चाहते हैं, उनको मैं पूरा सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ। और कह सकते हैं कि मैं मान के चलता हूँ कि अगर कोई निरंतरता से पूरी ईमानदारी के साथ मेहनत करेंगे तो फुल टाइम एक अच्छा व्यवसाय बन के ये आज के टाइम में निखर रहा है, क्योंकि किसकी कोई एक्सपायरी नहीं है, हर घर की ज़रूरत है, हर रोज़ बिकने वाली, हर दुकान पे बिकने वाली प्रोडक्ट है। तो मार्केटिंग के बिहाफ से इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है। हाँ, आज के दौर में थोड़ा सा इसमें कंपटीशन बढ़ गया है, जिसके कारण हमारे दोस्त जो है, जो भी लोग करना चाहते हैं, उनको मार्केटिंग में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आता है। उसके लिए भी मेरे पास उपाय है।
तो बहुत सारे लोग हैं जिनको मशीन के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं है, वो कह रहे हैं कि हमें फलानी जगह पे बीस हज़ार में मिल रहा है, पंद्रह हज़ार में मिल रहा है, दस हज़ार में मिल रहा है, और कहीं पे हमको पैंतीस हज़ार में, चालीस हज़ार में, पचास हज़ार में मिल रहा है। तो उन लोगों को सबसे पहले मशीन के बारे में बताइए कि वो लोग अच्छे क्वालिटी की जो मशीन है उसे कैसे पहचान करें।
देखिए, आज के टाइम में मशीन बेचना एक कह दीजिए कि ये हो गया है कि लोग किसी भी तरीके से एक दो हीटर लगा करके ठोक करके मशीन दे देते हैं, लेकिन वहाँ से हमारा काम सक्सेसफुल नहीं होता है। और पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के लोग चिल्ला चिल्ला करके मशीन बेचते हैं, लेकिन जिन्होंने ख़रीदा है उन्हें ये बात पता है कि वो कितना सक्सेसफुल मशीन है, या फिर हमारे साथ जो जुड़ के मशीन खरीदे हैं उनका काम किस लेवल पे है। और कहीं से भी लोग मशीन लेकर के कुछ भी कर रहे हैं उनको चिपकता ही नहीं है। कारण यही है कि मशीन का जो भी माने कह दीजिए कि कंपोनेंट्स है, अगर अच्छा नहीं होगा तो उन्हें परेशानी होगा बिजनेस करने में।
तो लोग मशीन कितना अच्छा है, कितना मतलब कौन सा मशीन बेस्ट है उनके लिए, उनके बिजनेस के हिसाब से, जो लोग बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं, जीरो लेवल से कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट की बहुत सारी कमी है उनके पास, लेकिन फिर भी वो कहीं से इन्वेस्टमेंट जुटा के शुरू कर रहे हैं, वो लोग कैसे पहचाने कि हाँ जो चीज़ हमें दिया जा रहा है या फिर जिसके बारे में हमें बताया जा रहा है वो सही है या फिर गलत है?
जी। जी। देखिए, इसका कोई मेजरमेंट अगर कहा जाए तो विशेष रूप से है नहीं। अगर कोई कस्टमर हमारे पास आते हैं मशीन लेने से पहले, तो मैं उनका पूरा इस मशीन का, चाहे इसी वेरिएंट में हमारे पास तीन और मशीन है, उस मशीन से कंपेयर करके दिखा दूंगा कि क्यों इसका ज़्यादा प्राइस है और क्यों इसका कम प्राइस है, क्यों लोग इसको कहीं सस्ते में भी देते हैं और कहीं महंगे में भी देते हैं। डिपेंड करता है कि वो सेलर कितना ईमानदार है, कितना बेसिक से काम करता है, उस पर वो डिपेंड करता है। अगर मेरे पास कोई आते हैं तो मैं उनको एक एक चीज़ कंपेयर करके दिखा दूंगा कि यहाँ देखिए ये जो इसमें पार्ट्स लगा हुआ है वो, और जो सामने पार्ट्स लगा हुआ है वो, दोनों में क्या डिफरेंस है, मैं ये करके ज़रूर दिखा दूंगा।
लेकिन आजकल के दौर में देखा जा रहा है कि 90 परसेंट क्या 90 परसेंट से भी ज़्यादा सेलर वो ईमानदार नहीं है, वो बस लोगों को ठगने के लिए बैठे हुए हैं, वो कस्टमर को ठग के बस अपना आगे बिजनेस बढ़ाने के चक्कर में बैठे हुए हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
वो थोड़ी ना बताएंगे कि हाँ ये मशीन कितना ख़राब है या फिर ये सही है।
बिल्कुल।
तो आप कुछ ऐसा बताइए मतलब जिसे चिपकने में भी प्रॉब्लम नहीं, ज़्यादातर शिकायत चिपकने का ही आता है और वो हीटिंग का आता है, तो वो कुछ ऐसा बता दीजिए कस्टमर को या फिर हमारे व्यूअर्स को कि हाँ वो थोड़ा सा आइडिया उनको मोटा मोटी लग जाए।
जी, जी। जी। देखिए, मैं इसमें यही कहूँगा कि इसमें जो लगी हुई हीटर होती है वो इतना तगड़ा होना चाहिए, इसकी प्लेट जो हीटिंग कंपोनेंट प्लेट है वो इतना मोटा होना चाहिए कि उनका प्रोडक्ट अच्छे से चिपके। अब इसमें चार एम एम भी आता है, आठ एम एम भी आता है, बारह एम एम भी आता है, ये सारी चीज़ें जो है देखना पड़ता है। अगर ये सब चीज़ें नहीं देख पाएंगे, सीधे दाम से अगर जा कर के मशीन लेते तो ऑब्वियसली उनके साथ थोड़ा बहुत प्रॉब्लम तो आएगा ही आएगा।
तो आप मशीन खरीदने जब जाइए या फिर मशीन के बारे में बात कीजिए तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखिए कि आपका जो हीटिंग कंपोनेंट है वो कितना एम एम मोटा है। मुझे लगता है जो ज़्यादा मोटा होगा, ज़्यादा एम एम मोटा होगा, वो ज़्यादा बेहतर होगा।
बेहतर होगा, बेहतर होगा बिल्कुल।
अच्छा, तो फिर इसके अगर इसके रॉ मटेरियल के बारे में बात किया जाए तो उसमें भी उसी तरह की क्वालिटी होती होगी।
देखिए, रॉ मटेरियल की बात करें तो बहुत ज़रूरी है, अगर आपको मार्केट में बिजनेस में बने रहना है, उतार चढ़ाव आते रहता है, आप अपने एक क्वालिटी को मेंटेन करिए। ज़्यादातर सेलर्स के पास क्या है कि अपना मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, हमारे पास अपना मैन्युफैक्चरिंग है। आपको कभी किसी तरीके का माल, कभी किसी तरीके का माल, कभी लो, कभी आप, कभी कुछ भी देते रहेंगे, जिसके कारण आपका मार्केट में कांस्टेंट क्वालिटी नहीं बन पाएगा, जिससे आपका मार्केटिंग रनिंग कभी नहीं कर पाएगा। अगर आपको मार्केट में सर्वाइव करते रहना है, मार्केट में बने रहना है, तो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी को मेंटेन रखना होगा और रेट को भी ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं करना पड़ेगा, तभी जाके आप मार्केट में बने रहेंगे।
मुझे लगता है क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा मैटर करती होगी मार्केट में बने रहने के लिए, या फिर जिनका बिजनेस बंद हो रहा है उनको कहीं ना कहीं ये चीज़ भी मैटर करता होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, देखिए जिनका बिजनेस बंद हो रहा है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं ये कहता हूँ कि क्लासेज में पढ़ने वाले जितने भी बच्चे हैं सभी आईएएस नहीं बनते, मैं हमेशा से कहता हूँ। तो बिजनेस में भी वही बात है, अगर 10 लोग खोलते हैं तो 10 लोग के 10 लोग नहीं चमकेंगे, क्योंकि जिन जो लोग फेल करते हैं ना उनके अंदर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, वो आपकी बात को मानेंगे नहीं और आपकी बात में वो तुरंत गलती निकालेंगे। उन्हें ना सुनने की बीमारी होती है, मतलब वो आपकी बात नहीं सुनेंगे कि कैसे हम आगे बढ़े, क्योंकि उनका अपना एक थीसिस होता है, अपना एक लॉजिक होता है, वो उसी लॉजिक पे काम करेंगे। वो मार्केट रिसर्च करेंगे तो अपने लेवल से करेंगे और उसमें वो मुँह के बल गिरते हैं और वो बैड माउथ बन के मार्केट में घूमता है कि हाँ ये बिजनेस ख़राब है, कोई इसके अलावा दूसरा बात नहीं है।
इस वीडियो में हम सिर्फ मशीन को लेकर के बात कर रहे हैं, तो हम थोड़ा सा आपको भी कैमरा लेकर हम दिखाएंगे मशीन के पार्ट्स के बारे में भी गुप्ता जी आपको बताएंगे कि कौन सा पार्ट्स क्या काम करता है, किस यूज का है, उस उस पार्ट्स के बारे में भी हम बताएंगे। तो आप बने रहिए, वीडियो देखते रहिए। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। आगे बाकी हम आपको दिखाना है कि कौन सा पार्ट्स है, किस यूज का है।
देखिए दोस्तों, पहले सबसे पहला चीज़ कि हमारा जो हीटिंग कंपोनेंट प्लेट होता है, जिसको जिससे हमारा हीटर लगा होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपका ये अगर बेहतर क्वालिटी का नहीं होगा तो आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी नहीं आएगी। अगर ये पतला है तो इसको बार बार जब हम अप डाउन अप डाउन करते हैं, पैकिंग करने के दौरान अप डाउन अप डाउन करते हैं, तो उससे क्या होता है कि ये टेढ़ा हो जाता है। तो कभी यहाँ चिपकता है, कभी यहाँ नहीं चिपकता है। ये प्रॉब्लम हमेशा लोगों के साथ आता है, मुझे काफ़ी कॉल्स भी आते हैं। इस मशीन की खासियत के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसमें हम दे रखे हैं टेम्परेचर मीटर लगा हुआ है इसमें, और उसके बाद टाइमर लगा हुआ है और अलार्म भी लगा हुआ है। यहाँ पे अलार्म का आप सिंबल देख सकते हैं। यहाँ से क्या होता है कि आप जितना टेम्परेचर चाहेंगे उतना इसमें टेम्परेचर, ये डाउनवर्ड है या अपवर्ड है, इससे आप मेंटेन कर पाएंगे। और इधर टाइमर है, जितना सेकेंड आप लगाना चाहते हैं यहाँ से लगा करके आप बेहतर जो है कि क्वालिटी ला सकते हैं। जब आपका ये पैक होगा तो यहाँ से अलार्म करता है। देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग 220 डिग्री सेंटीग्रेड तक ये मशीन जाती है, जबकि जो देसी मेड नॉर्मल मशीन होता है उसमें आपको 100 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर जाएगा नहीं, तो वहाँ पे आपको चिपकने में प्रॉब्लम होगा। दूसरी चीज़, हमारे पास यहाँ पे बैक में एक लीवर लगा हुआ है। इस लीवर से क्या होता है कि आपके जो प्लेट है उस पर अगर प्रेशर कम आ रहा है जो आपके सीट पे, तो यहाँ से इसको आप टाइट या फिर लूज कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो है अच्छा दबाव आकर के पैकिंग क्वालिटी बढ़ जाएगा। अब इसके अंदर की कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, मैं कहता हूं कि एक 9 वाट का बल्ब जो है वो 15 रुपये में, 20 रुपये, 30 रुपये में भी आता है और 90 रुपये, 100, 110 रुपये में भी आता है। तो दोनों ही लाइट और रोशनी देता है। इसके अंदर जो कंपोनेंट लगा हुआ है बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो एक अच्छे क्वालिटी का और अच्छे प्राइस का लगा हो, सो that कि उसकी लास्टिंग अच्छा हो और उसकी क्वालिटी भी अच्छा हो।
तो दोस्तों ये थे गुप्ता जी, जिनसे हमने जाना कि स्क्रबर का जो मशीन होता है, जो मैनुअल मशीन है सेंसर वाली, उसके बारे में हमने पूरा डिटेल से जाना कि कैसे काम करता है और कौन सा मशीन बेस्ट है, कौन सा मशीन में क्या कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगरेशन है जो सही है आपके लिए, जो और लोग आपको नहीं बताते हैं, वो चीज़ हमने जाना गुप्ता जी से। अगर इस मशीन के बारे में और भी कोई आपके मन में सवाल हो, कोई डाउट हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर दिए गए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
और कॉल करके या फिर व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं। अगर इस मशीन को आप लेना चाहते हैं या इस बिजनेस को करना चाहते हैं तो आप गुप्ता जी से डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। उनका नंबर हमने स्क्रीन पर डाल रखा है, डिस्क्रिप्शन में भी हमने उनका नंबर डाल रखा है। तो इस बिजनेस के बारे में सारा डिटेल जो भी आप जानना चाहते हैं, आप बिजनेस करना चाहते हैं, सारा कुछ आपको सपोर्ट जीरो से लास्ट तक वो करेंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, किसी नए आइडिया, किसी नए रोजगार के साथ। तब तक अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।